हेलो दोस्तों, VFX Magic channel में आपका स्वागत है। आज मैं एक नोट के बारे में बताऊंगा आपको जो हर स्टूडियो में आपको मिलेगा। तो ये नोट का नाम है PxF_KillSpill। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसको कनेक्ट कर दिया मेन फुटेज से, और यहाँ पे एक्चुअली दो है, दो ऑप्शन मिलेगा, एक है इमेज एक है मास्क। तो पहले हम लोग इमेज से कनेक्ट कर देंगे, उसके बाद एक रोटो नोट लेंगे और देख लेते हैं प्रोजेक्ट सेटिंग क्या है। ये फुटेज का साइज, तो प्रोजेक्ट सेटिंग ऑलरेडी सेट है, तो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग को क्या करना है, ये मार्कर रिमूव करना है with the help of PxF_KillSpill। तो ये कैसा काम करता है मैं ये बताऊंगा। पहले एक रोटो शेप ड्रॉ कर लेते हैं। जैसे हम लोग ने रोटो शेप ड्रॉ किया उसका कलर ऐसा कुछ हो गया। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, स्क्रीन कलर इसको पहले सिलेक्ट करना है। इसको सिलेक्ट करके रेड करना है। जो कलर का आपका मार्कर रहेगा तो उसी कलर को आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो ये तो रेड मार्कर है, तो रेड मैंने पहले सिलेक्ट कर लिया। तो जैसे ही मैंने रेड सिलेक्ट किया ग्रीन से, पहले ग्रीन रहता है उसके बाद रेड ऐसे सिलेक्ट किया तो ऐसा कलर कुछ आ गया। तो उसके बाद हमें तीन ऑप्शन मिलेगा, एक है सप्रेशन, दूसरा है लिमिटर, तीसरा है स्पिल ट्विक। तो तीनों में हमें थोड़ा-थोड़ा उसको एडजस्ट करके हटाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग चेंज करेंगे सप्रेशन में। पहले रेड चैनल में जाते हैं और देखते हैं इसका कैसा चेंजेस करते हैं। ये ओवरऑल रेड मार्कर को ही थोड़ा सा डार्क कर देगा, लेकिन बहुत ज़्यादा डार्क करोगे तो ये रेड चैनल में साइड का जो ग्रीन कलर का, अ, मैट है तो उसको भी वो डार्क करना स्टार्ट कर देगा। तो एक लिमिट तक ही उसको हमें ट्विक करना है। तो गेन और गामा थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। सेकेंड चीज़ है लिमिटर। लिमिटर क्या करेगा, लिमिटर ओवरऑल जो रेड कलर रहेगा उसको थोड़ा सा सप्रेस कर देता है। तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान से ही उसको सप्रेस करना है। वैल्यू डिफ़ॉल्ट वैल्यू 1 रहता है, तो ये थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान से इसको हल्का सा डाउन करेंगे। लास्ट में आता है स्पिल ट्विक। स्पिल ट्विक में चेंजेस करने से पहले मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये मार्कर कौन कौन सा चैनल में दिख रहा है। रेड में तो दिख ही रहा है, ग्रीन और ब्लू, ये तीनों चैनल में ये मार्कर दिख रहा है। तो हमें क्या करना है, पहले तो स्पिल ट्विक ओवरऑल यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करेंगे ऐसे। यहाँ पे ज़ीरो हो गया, ज़ीरो से भी नीचे हम लोग जा सकते हैं। ये काफ़ी हद तक, सॉरी, पहले रेड में जाएंगे। रेड में हम लोग थोड़ा सा इसको ट्विक करेंगे। और इसको थोड़ा सा अप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप ऑप्शन दिखाई देंगे कि तीन थ्री लिखा हुआ है। थ्री जैसे क्लिक करेंगे थ्री के ऊपर तो यहाँ पे स्पिल ट्विक में तीन ऑप्शन मिलेगा, रेड, ग्रीन एंड ब्लू। तो तीनों चैनल में इंडिविजुअली हमें उसको चेंज करना है। पहले जाते हैं रेड में। रेड में तो थोड़ा सा हम लोग ने एडजस्ट कर चुके हैं। उसके बाद ग्रीन में जाएंगे। ग्रीन में जाके उसका वैल्यू थोड़ा सा बढ़ाएंगे। ये ऑलमोस्ट मैच है। ब्लू में जाएंगे, ब्लू में ज़्यादा है, अभी थोड़ा सा कम करेंगे हम लोग। रेड में जाएंगे, तो सभी में थोड़ा थोड़ा हम लोग ट्वीक करके देखेंगे कि कैसा आउटपुट इसका आ रहा है। तो ये स्पिल ट्विक जो है, ये स्पिल ट्विक एग्जैक्टली क्या करता है, ये जो कोर पार्ट है मार्कर का, तो उसी में ज़्यादा ये इफेक्ट करता है, करेगा। और ये जो लिमिटर है, ये पूरा के पूरा ओवरऑल जो रेड कलर है उसको ये करेगा, सिर्फ कोर को नहीं, ये आसपास के जितने भी एरिया है सभी को ये सप्रेस करेगा। तो हमें लिमिटर और स्पिल ट्विक ये, ये दोनों में ही थोड़ा सा एडजस्ट करके इसको देखना पड़ेगा।
भले ही हम लोग ने मार्कर हटाया, लेकिन साइड में यहाँ पे कैरेक्टर था, तो कैरेक्टर का एजेस में भी जो रेड टिंट था तो वो भी हटा चुका है ये। तो हमें जब भी रोटो करेंगे तो बहुत ही ध्यान से इसको रोटो करना है, ताकि कैरेक्टर के बॉडी के ऊपर कुछ भी इफेक्ट ना हो। तो अभी देख रहे हैं कि, कि बहुत ही अच्छी तरह से ये मैच हो हो चुका है तीनों चैनल में, रेड ग्रीन ब्लू। और जैसे ही हम लोग इसको डीनोस करके फिर से रीग्रेन करेंगे तो ये पूरी तरीके से ब्लेंड हो जाएगा। तो अभी आते हैं दूसरा एक मार्कर के तरफ। ये मार्कर को हम लोग को हटाना है, तो क्या हम लोग same PxF_KillSpill use कर सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं। क्यों, मैं दिखाता हूँ आपको। अगर सेम किल स्पिल के अगर अंदर हम लोग नया रोटो ड्रॉ करते हैं तो उसका कुछ कलर ऐसा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका जो कलर वेरिएंट है, ये जो क्रोमा अलग-अलग कलर में है, तो इसीलिए ये जो मार्कर था ये मैच नहीं हो रहा है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए एक दूसरा किल स्पिल देना पड़ेगा। अगर आपको ये नो ये मार्कर हटाना है तो फिर से एक दूसरा एक किल स्पिल देंगे, एक फिर से रोटो नोट लेंगे। तो रेड ग्रीन ब्लू में तीनों में अलग-अलग उसको हमें मैच करना है।
तो बीच बीच में आपको लिमिटर को भी छेड़ना पड़ेगा। तो लिमिटर में हमें थोड़ा सा वैल्यू अप एंड डाउन करके देखना पड़ेगा कि कैसा आउटपुट आ रहा है। तो ये देखिए आरजीबी में पूरा ये मार्कर हट चुका है, लेकिन हम लोग अगर same PxF_KillSpill use करने के लिए ट्राई करेंगे तो ये मैच नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कलर वेरिएंट है। अगर सेम कलर में है पूरा क्रोमा तो यूज़ कर सकते हैं हम लोग। तो यही था आज का ट्यूटोरियल में, और फिर मिलते हैं।